KPIT टेक्नोलॉजी फ्यूचर का MULTIBAGGERSTOCKS और अभी के टाइम पर रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का सबसे पसंदीदा स्टॉक्स। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं एक mid cap company KPIT technology के बारे में, जो कि अभी के टाइम पर टाटा ग्रुप को टक्कर दे रहा है। आज के दिन भी हमें शेयर्स के अंदर 3.5% की तेजी देखने को मिल चुकी है और अगर अभी के टाइम पर आपने शेयर्स को मिस कर दिया तो आने वाले 5 साल में आप चाह कर भी शेयर्स को नहीं खरीद पाएंगे। ये शेयर पिछले 6 महीने में 50% से ज़्यादा के रिटर्न्स बनाकर दे चुका है। लिस्टिंग के बाद से 600% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स बनाकर दे चुका है और कंपनी के अगर फंडामेंटल्स नंबर्स आप देखेंगे तो बहुत ही शानदार है। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट कंपनी ने 31 जनवरी 2023 के दिन डिक्लेयर कर दिए हैं, जहां पर कंपनी का प्रॉफिट 40% से ग्रो करते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये थे कुछ की मैट्रिक्स नंबर कंपनी के, लेकिन आपको कंपनी के कुछ और पैरामीटर्स जो आपको नहीं पता है उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं KPIT टेक्नोलॉजी के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ में। 22,000 करोड़ रुपए का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। जैसा कि मैंने कहा कि एक मिड कैप कंपनी है। इस कंपनी की खास बात यह है कि ये एक मिड कैप कंपनी तो है, लेकिन इसका return on capital employed and return on equity ratio एक लार्ज कैप कंपनी के कंपैरिजन में है। 20% से भी ज़्यादा का हमें इसका आरओसी और आरओई देखने को मिलता है, यानी कि ये कंपनी आपको पिछले एक साल में काफ़ी अच्छा रिटर्न्स बनाकर देने की कैपेबिलिटी रखती है और ऑब्वियसली बनाकर दिया भी है। अब रिटेल इन्वेस्टर और हर एक इन्वेस्टर्स के मन में एक ही ख्याल आता है कि अगर वो किसी शेयर्स के अंदर पैसा लगा रहे हैं तो वो शेयर्स भले ही आपको रिटर्न्स बनाकर नहीं दे, लेकिन जो पैसा आपने लगाया है उस पैसे को डुबाए भी नहीं। तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि इस कंपनी के ऊपर कर्ज कितना है। तो कंपनी के ऊपर टोटल डेप्ट है 186 करोड़ का, यानी कि 186 करोड़ रुपीस का। और अगर हम इसके डेप्ट इक्विटी रेशियो को देखें तो वो है सिर्फ 0.13 का, यानी कि 1% नहीं, आधे प्रतिशत से भी कम का। तो ये एक प्लस पॉइंट है कंपनी के लिए। अब यहां पर अगर आप कंपनी के पास में फ्री कैश फ्लो देखेंगे तो 400 करोड़ से भी ज्यादा कंपनी के पास में फ्री कैश फ्लो है, यानी कि कंपनी चाहे तो एक मिनट में अपने पूरे डेप्ट को खत्म कर सकती है, अपने पूरे कर्ज को खत्म कर सकती है। अब अगले पैरामीटर्स की बात करें कि कंपनी के मालिकों ने, यानी कि कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं, उन्होंने कंपनी के ऊपर कितना भरोसा दिखा रखा है, यानी कि प्रमोटर्स होल्डिंग कितनी है। तो यहां पर आप देख पाएंगे कि प्रमोटर्स होल्डिंग है 40% की, यानी कि 40% का स्टेक प्रमोटर्स के पास में है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी का 60% की हिस्सेदारी सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ में। अगर सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर के पास में होती तो हम कह सकते थे कि यहां पर ऑपरेटर का खेल हो सकता है इस तेजी के पीछे, लेकिन यहां पर एफआईआई और डीआईआई का काफी बड़ा स्टेक है, तो ये भी चीज यहां पर क्लियर हो गई है। अब बात कर लेते हैं कंपनी के कुछ और नंबर्स के बारे में।
नेट प्रॉफिट की बात करें तो पिछले साल कंपनी ने साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का प्रॉफिट बनाया था, जो कि एक मिड कैप कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा है। और अगर रिजर्व की बात करें तो 1100 करोड़ रुपए के कंपनी के पास में हेल्दी रिजर्व है। अगर इसके डिविडेंड यील्ड परसेंटेज की बात करें तो कंपनी काफ़ी अच्छा डिविडेंड भी देती हुई आ रही है। अब बात कर लेते हैं कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में। तो कंपनी की डेप्ट तो हमने देख लिया। अब अगर हम कंपनी के असेट्स देखें, 2400 करोड़ रुपए के कंपनी के पास में हेल्दी असेट्स है, यानी कि कंपनी एक काफ़ी अच्छी हेल्दी असेट्स भी मेंटेन करते हुए आ रही है। तो ये तो हो गई कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स के बारे में। अब बात कर लेते हैं कंपनी किस सेक्टर में काम करती है और कंपनी का काम क्या-क्या है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो ऑटोनॉमस ड्राइविंग का कंपनी काम करती है, इलेक्ट्रिक एंड कन्वेंशनल पावरट्रेन का कंपनी काम करती है, कनेक्टेड व्हीकल्स यानी कि व्हीकल को कनेक्ट करने के लिए जो आजकल एआई का यूज़ किया जा रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, उसमें कंपनी काम करती है, डिजिटल कनेक्टेड सॉल्यूशंस का कंपनी काम करती है, व्हीकल डायग्नोस्टिक्स का कंपनी काम करती है और ऑटोसार का कंपनी काम करती है। यानी कि अगर आप एक भी सेक्टर उठाकर देखेंगे तो सभी सेक्टर फ्यूचरिस्टिक है, सभी एआई पर काम करने वाले हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर, और आने वाला फ्यूचर ही एआई होने वाला है, डिजिटल होने वाला है। जैसे कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की डिमांड इंडिया के अंदर बहुत तेजी से बढ़ रही है, तो हर एक सेक्टर में कंपनी काम कर रही है। अल्टीमेटली अगर कहूं तो डिजिटल टेक्नोलॉजी पे कंपनी काम करते हुए देखने को मिल रही है। अब बात करें कंपनी की तो कंपनी के 6000 से भी ज़्यादा ऑटोमोबाइल लेवर्स अक्रॉस द ग्लोब हमें देखने को मिलते हैं। यानी सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि Europe, USA, Japan, China, Thailand सब जगह हमें इनके ऑटोमोबाइलर्स देखने को मिलते हैं। अगर हम इनका सर्विस पोर्टफोलियो देखें तो कंपनी यहाँ पर जो सर्विस प्रोवाइड करती है, जो सर्विस देती है अपने कस्टमर्स को, अगर वो आप देखेंगे तो future development and integration, architecture consulting and middleware and cloud based connected services company provide करती है। अब अगर हम यहाँ पर KPIT technology के रेवेन्यू को स्प्लिट करें, यानी कि कंपनी को कहाँ से कितना रेवेन्यू आता है, किस देश से, तो यूएसए से आता है 39% का, यूरोप से आता है 49% का और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आता है 21% का। यानी कि सबसे ज़्यादा इनका रेवेन्यू जो होता है वो यूएसए और यूरोप से होता है और यहाँ से कंपनी काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट करती है। तो कभी भी KPIT technology के अंदर अगर आपको तेज़ी देखने को मिले तो उस तेज़ी को ये मत समझना कि इंडियन StockMarket के पॉजिटिव होने के चलते या इंडियन StockMarket के अंदर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आने के चलते आपको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली है, क्योंकि यूएसए से और यूरोप से जब कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आएगी तब जाकर हमें KPIT के अंदर तेज़ी देखने को मिलेगी। अब रेवेन्यू को अगर हम वर्टिकल्स देखें तो वो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि पैसेंजर कार से कंपनी को 74% का रेवेन्यू आता है, कमर्शियल व्हीकल से कंपनी को 24% का रेवेन्यू आता है और अदर सेगमेंट से कंपनी को 2% का रेवेन्यू आता है। यानी कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो डिपेंडेंट है 74% यानी कि पैसेंजर कार्स के ऊपर। और ईवी जो कि इंडिया के अंदर डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और कंपनी का फ्यूचर भी एआई है, तो इस कंपनी को उसका बेनिफिट मिलने वाला है।
अब अगर हम बात करें क्लाइंट कॉन्सेंट्रेशंस की, तो एफ वाई 2022 में more than 80% of the revenue were derived from T twenty five clients, यानी कि इनके पास जो टॉप 25 क्लाइंट्स है उससे कंपनी को 80% का रेवेन्यू जनरेट होता है, जिसमें से the top 21 clients contribute 82 to 85% revenue. काफ़ी बड़ा नंबर्स देखने को मिलता है, यानी कि इनके पास 20 क्लाइंट, 20 से 25 क्लाइंट ही ऐसे हैं जिससे लगभग 80 से 85% की इनकम इन्हें होती है। काफ़ी शानदार नंबर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी बड़े मार्केट लीडर्स जो इनके पास में क्लाइंट है वो हमें देखने को मिल रहे हैं। तो KPIT टेक्नोलॉजी इसे क्लाइंट भी बनाकर चल रही है। अब सबसे बड़ी बात, इनके पास में 45 पेटेंट्स है जिनको कोई भी कॉपी नहीं कर सकता है और 4 ग्रांटेड पेटेंट्स है, यानी कि अगर आप देखेंगे तो 45 पेटेंट्स इन्होंने फाइल कर रखे हैं टिल डेट तक और 4 ऑलरेडी यहाँ पर ग्रांट हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। और अगर आप इनके कॉम्पिटिटर्स देखेंगे, अगर यहाँ पर अगर आप देखेंगे नंबर 1 कंपनी टाटा एलेक्सी की, आने वाले 5 साल में ये टाटा ग्रुप की कंपनी टाटा एलेक्सी को भी बीट कर सकती है। ऐसी ही कुछ परफॉर्मेंस लास्ट कुछ मंथ से हमें KPIT टेक्नोलॉजी की देखने को मिली है। तो यदि आप इस शेयर्स के अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो अगर ये शेयर आपको 750 रुपीज़ से लेकर 800 रुपीज़ की रेंज में मिलता है तो यहाँ पर आप बाय एंड डिप की स्ट्रेटेजी को फॉलो कर सकते हैं for the long term purpose, क्योंकि आने वाले लॉन्ग टर्म में ये शेयर्स आपको 1000 रुपये प्लस जाते हुए देखने को मिल सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये थी एक बेस्ट स्टॉक्स की बेस्ट कंप्लीट एनालिसिस वाली वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इस वीडियो के लाइक्स का एम हम रखते हैं 200 लाइक्स का, तो इस पर अपना प्यार दिखाना भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए thank you for watching, have a nice day.